हेलो गाइज और वेलकम, आइम सुबोट फ्रॉम ओटर मेडिया एंड इस वीडियो में हम देखेंगे कि इंडिया की टॉप फाइफ फ्लॉप स्कूटर्स कौनसी रही है जो इंडिया मार्केट में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई है और हम इस लिस्ट में इस नमबर पर में यहां एक नहीं दो मोपेट को मेंशन करना चाहूंगा हूंडा नाभी एंड होंडा क्लिक इन दोनों मोपेट में हमें एक्टिवा का ही सेम इंजिन देखने को मिलता है जो 110cc का है अराउंड 8 PS की पाउर एंड 8.8 Nm का टॉर्क ये इंजिन जनरेट करता ह एक्टिवा से कंपेर करते हैं इसकी प्राइस कम थी लेकिन फिर भी लोगों ने इनके वज़ा कंवेशनल स्कूटर को जादा प्रेफर किया उसके कारण की सेल्स बहुत ही कम रही है और अब होंडा ने इनको इंडियन मार्केट से डिसकंटिनीवी कर दिया है अगर इसके प्रेवर का रीजन जाननी की हम कोशिश करें तो होंडा ने नवी एंड क्लिक के साथ कुछ अलग करने का ट्राइ किया था मीनी स्कूटर या फिर मीनी बाइक जैसा इनमें डिजाइन दिया था लेकिन इंडियन्स को ये डिजाइन इतना कुछ खास पसंद नहीं आया तो इ उन्होंने 125 से सिका मोडल निकाला जो 8.7 PS की पावर एंड 10 Nm का टॉप प्रेडूस करता था वैसे फीचर्स तो उन्होंने बहुत दिये थे जैसे कि इसमें एडिस्टेबल सीट मिलती थी रिमोट की मिलती थी लेकिन इसके सेल नमबर्स इतने अच्छे नहीं थे महिंद्र आने भी अब इसको डिसकंटिन्यो कर दिया है इस लिस्ट में थर्ड नमर पर है टीवेस स्कूटी जहस्ट स्कूटी जहस्ट एक 110cc की स्कूटर है और यह स्कूटर अभी भी सेल पर है लेकिन इसके भी सेल नमर्स कुछ खास नहीं है इस स्कूटर में हमें 8 PS का पावर पिटर है और जहस्ट में बहुत ही कम फीचर तेकने को मिलते हैं माला कि उसकी प्राइस भी कम है लेकिन लोगों ने उसे इतना पसंद नहीं किया है दोस्तों एक चीज़ और में यहां क्लियर करना चाहूंगा कि फ्लॉप स्कूटर का मतलब में यहां यह नहीं बोल रहा यह स्कूटर अच्छ नहीं है हां लेकिन इनके सेल नंबर इतने अच्छ नहीं है सिंपली इनियान मार्केट में इतना कुछ खास का परफोर्म नहीं किर पाई हैं इस लिस्क के फ hmm पे हैं सुजुकी लिट्स तो सुजुकी की तरफ से आने वाली एकержणी एक इंच्रिवल और जैसे कि TBS test के सिनारियों में Jupiter है जो अच्छे sales नंबर्स ला रही है वैसे भी यहाँ पर Suzuki access 125 है जो अच्छे sales नंबर्स ला रही है जिसके कारण Suzuki Lates के ऊपर लोगों का उतनाज़दा ध्यान नहीं गया और Suzuki ने भी इसको बाद में discontinue कर दिया इस लिसके 5 नंबर पर मैंने mention किया है TBS Vigo को अगेन एक TBS की तरफ से scooter है और अब आप लोग बोलोगे कि Vigo एक flop scooter नहीं है और मैं भी इस पास से सहमत हूँ कि definitely Vigo एक flop scooter नहीं है लेकिन अभी के recent years के इसके sales figures हम देखे तो वो कुछ खास नहीं रहे है 2010 में company ने इसको launch कर दिया था और ये पहली scooter थी Indian market में जो 12 इंच एलोविल्स के साथ आ रही थी 110 सीजिका engine मिल जाता था decent performance था और और एक बड़िया package थी है scooter और अपने lifespan के कुछ 10 साल में से 5-6 years पहले वो popular रही लेकिन उसके बाद के इसके sales drop हो गए लोगों ने बाकी scooters को अपना preference दिया और last में अब TBS ने इसको BASX का update नहीं दिया है जिसका मतलब अब ये discontinue हो गई है और मुझे लगता है इसके पीछे का reason जुपिटर का launch भी हो सकता है क्योंकि जहां से जुपिटर launch हो गए दोनों में भी same engine options आपको मिल जाते थे और जुपिटर के sales increase हो गए लेकिन Vigo के sales decrease हो गए और भी कुछ scooters है जो इंडिया में बहुत कम sales होती है जैसी की hero destiny ये hero की maestro है actually maestro की अगर हम बात करें तो उसका जो old model था वो काफी decent sales हो आता लेकिन उसके user reviews इतने अच्छे नहीं रहे कुछ लोगों ने तो उसमें engine reliability जैसे भी issue face किये थे अगर आप एक next owner है तो आप आपका opinion comment section में प्लीज बताइए उसके बाद मैं mention कर सकते है हम Honda aviator को actually aviator एक flagship scooter हुआ करती थी Honda के पूरे line-up में overall एक अच्छी and decent scooter थी बस हलकी सी over price थी जिसके कारण ज्यादा लोग उसको effort नहीं कर पाए और उसके sales numbers भी ज्यादा बढ़ नहीं पाए थे guys यही था video top 5 की list करते करते 7 to 8 scooters को मैं यहाँ पर mention कर चुका हूँ एक बार और में कहना चाहूँगा कि flop का meaning में यहाँ यह नहीं बता रहा हूँ कि यह scooters अच्छी नहीं है बलकि यह बता रहा हूँ कि इसको Indian market में इतना अच्छा response नहीं मिला और उसके पीछे भी कुछ-कुछ reasons रहे हैं जैसे कि कुछ scooters का design and looks अच्छा नहीं थे कुछ scooters में after sales service अच्छी नहीं मिल रही थी, कुछ scooters का performance यह अच्छा नहीं था, कुछ value for money नहीं थी, etc. तो वीडियो को अब समाप्त करते हैं यहाँ पर अगर आपको यह जानना है कि 2020 में लेने के लिए कुछ सी scooters value for money हैं तो मैंने उस पर एक already वीडियो बनाया है उसकी link में नीचे description में दे रहा हूँ, आप उसको check out कर सकते हो और bias के related कोई भी queries है तो आप comment section में पूछ सकते हो वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को like करो, channel को subscribe करो जिससे आपको और भी bias and cars के related आपको videos मिल जाए Thanks for watching guys, bye